So hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों अभी यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। यहाँ पे एक स्टॉक हम लोगों ने सेलेक्ट किया है एंड स्टॉक जो है उसका नाम है Control Print. एंड दोस्तों यहाँ पे काफ़ी कुछ अच्छा दिखाई दे रहा है चार्ट्स पे हमें, एंड उसके साथ ही हम इसके थोड़े से फंडामेंटल को स्टडी करने की कोशिश करेंगे। एंड कहीं ना कहीं ये स्टॉक एक अच्छा स्टॉक हो सकता है एंड अभी हमें काफ़ी अच्छी जगह पे भी मिल रहा है एंड आने वाले टाइम में इस स्टॉक में काफ़ी अच्छे हमें रिटर्न्स मिल सकते हैं। तो do not skip this video, please last तक जरूर देखिएगा। एंड अभी हम लोग यहाँ पे आ, थोड़ा सा डिस्क्लेमर दे देते हैं अपने चैनल के बारे में लोगों को जो नए लोग हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि हम लोग इस तरीके से Swing trading डेली देते हैं एंड उसको डेली हम लोग इस टाइप के वीडियो लाते हैं डेली। एंड वहाँ पे आपको डेली हम लोग जो भी Swing trading Stock है वो प्रोवाइड करते हैं। एंड साथ ही साथ इसमें हम लोग निफ्टी को भी एनालाइज करते हैं एंड कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जहाँ पे हमें अच्छे रिटर्न्स मिले, उन सारी चीज़ों को हम लोग देखते हैं ताकि हमारी जो भी हम स्टडी कर रहे हैं, जो मैं आप यहाँ पे आप लोगों को लर्न करवाता हूँ या सिखाता हूँ इन एनालिसिस के माध्यम से, उसमें हम लोग और स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन होता जाए। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि इधर पे हम लोगों ने किस तरीके से इतने सारे स्टॉक्स में भी पिछले कुछ दिनों में अच्छे रिटर्न्स मतलब कि गेन किए। यहाँ देखोगे sixteen percent I T C, H B L power and उसके बाद में यहाँ पे आप देखोगे कि इधर पे Gravita India, Tata consumer, Radhika Jeweltech, तो इन सारे जगह पे हमने अच्छे हमने रिटर्न्स किए। इवन अभी मार्केट गिरा भी था उसके बाद भी हमारा जो है पोर्टफोलियो उतना रेड नहीं हुआ होगा। एंड डेफिनेटली अगर इन सारे स्टॉक्स में जिन्होंने काम किया होगा तो वो अच्छे खासे प्रॉफिट में चल रहे होंगे। तो अब यहाँ से बात कर लेते हैं अपने स्टॉक की बिना किसी देरी के। तो यहाँ पे आप देखोगे ये स्टॉक है Control Print एंड अभी अच्छा क्या दिखाई दे रहा है। एंड दोस्तों देखो, अच्छा देखने से पहले एक बार हम लोग स्टॉक के फंडामेंटल्स को भी देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग स्क्रीनर खोलेंगे एंड स्क्रीनर वेबसाइट्स में यहाँ पे हम लोग लिखेंगे Control Print, तो यहाँ पे ये आ गया। एंड you can see कि ये Control Print में यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, मार्केट कैप है इसकी तेरह सौ नब्बे करोड़ की, ठीक है। तो बहुत बड़ा भी स्मॉल कैप का ये स्टॉक है एंड स्टॉक पीई बहुत अच्छा मुझे लगा, ट्वेंटी फाइव के अराउंड है। एंड अभी मैं आपको कुछ और भी चीज़ें इसमें दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देखोगे जो यहाँ पे पीयर कंपैरिजन है, यहाँ पे आप देखोगे कि जो भी इसके साइड के हैं, साथ के हैं, वहाँ पे आप देखोगे उनका जो पीई वैल्यू है बहुत ज़्यादा है। तो यही एक स्टॉक अच्छा मिल रहा है। एंड ये जो तीन कंपनीज है इनका डेटा यहाँ अवेलेबल नहीं है।
ठीक है, ये तो आपने पीयर कंपैरिजन देख लिया। एंड उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ देखोगे प्रोज एंड कॉन्स में भी कुछ नहीं, यहाँ पे कंप्लीट ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है, ठीक है। तो ये इसका एक प्लस पॉइंट हुआ। एंड उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे सेल्स जो है हमारी वो कहीं ना कहीं बढ़ती जा रही हैं, जो हमारी क्वार्टरली बेस्ड ये रिजल्ट्स हैं। आप देखोगे सेल्स भी बढ़ रही है, ऑपरेटिंग मार्जिन जो है इनके वो भी कहीं ना कहीं कंटिन्यू है, ठीक है। मीन्स एक क्या कहते हैं चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, जो थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है बट कहीं ना कहीं एक जो हमारा स्टेबल है लीनियर वे में ये चल रहा है। एंड उसके बाद में प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप देख लो एंड नेट प्रॉफिट भी है, ठीक है। एंड यहाँ पे देखोगे अगर हम लोग इसको ईयर ऑन ईयर देखें तो क्या आपको दिखाई दे रहा है, सेल्स आपको देखो इंक्रीज होते हुए दिखाई दे रही है, ठीक है। ऑपरेटिंग मार्जिन जो है वो भी कहीं ना कहीं उतना ही चल रहा है जितना होना चाहिए। मीन्स होना क्या चाहिए, मतलब कि चेंज नहीं दिख रहा है। जैसे कम अगर नंबर ज़्यादा होता तो अच्छी बात है, बट ये कम नहीं है, ठीक है। एंड आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि इधर पे भी यहाँ कंपनी ने प्रॉफिट अर्न किए हैं। एंड उसके बाद में यहाँ पे बोरोइंग देखते हैं, कंपनी के पास बोरोइंग बहुत ही कम है एंड रिजर्व कंपनी के पास हैं अच्छे। तो ये सारे इसके पॉजिटिव मुझे एक्सपेक्ट्स दिखाई दिए। एंड उसके बाद में यहाँ पे अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिल रहा होगा फिफ्टी परसेंट के ऊपर यहाँ पे प्रमोटर्स के पास है, ठीक है। एंड फोर परसेंट यहाँ पे F I Is and D I Is के पास भी है। तो ये ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है। एंड यहाँ पे आप देखोगे पब्लिक के पास में यहाँ पे फोर्टी वन परसेंट है। एंड तो ये कुल मिला के दोस्तों अभी कंपनी मुझे अच्छी लगी। एंड चार्ट में मैंने देखा तो और भी यहाँ पे बेटर लग रहा था। अब यहाँ से हम लोग अपना टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं, क्योंकि देखिए फंडामेंटल भी पता होने ज़रूरी हैं। कुछ स्टॉक में आप ये मान के चलो जब अब भी आप Swing trading करते हो तो आपको कम से कम ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट एक स्टॉक के फंडामेंटल्स पता होने चाहिए जिस भी स्टॉक में काम करो, ठीक है। तब आप एक बेटर वे में काम करोगे एंड वहाँ पे आपका प्राइस एक्शन भी अच्छा काम करता है, ठीक है। तो अभी जैसे आपको ये क्या दिख रहा है मंथली टाइम फ्रेम में आप देखोगे इस तरीके का एक पैटर्न है, ठीक है। एंड ये एक यहाँ पे आप देखोगे एक फ्लैग टाइप का ये पैटर्न है, ठीक है। यहाँ से प्राइस ऊपर गया एंड नीचे आया। एंड उसके बाद में देखोगे टू ट्वेंटी EMA है मंथली टाइम फ्रेम पे एंड यहाँ से ये इसको सपोर्ट दे रहा है। बैक टू बैक तीन कैंडल यहाँ पे बन चुकी है। एंड अगर हम लोग इस इस पर्टिकुलर पॉइंट से अपना फिबोनाची को लगाएं, यहाँ पे अगर आप देख पाओगे, ठीक है, जो कि हमारा एडवांस फिबोनाची सेटिंग था, तो 0.62 के लेवल से यहाँ से ये ऊपर जा रहा है। एंड ये फिबोनाची का वीडियो नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाके देखना भी रिसेंटली मैंने डाला है, ठीक है। एंड मैं यहाँ ऊपर लिंक भी दे दूंगा, आप उसमें क्लिक करके देख लेना। तो इस तरीके से आप देखोगे ये कुछ एडवांस सेटिंग है फिबोनाची की एंड यहाँ से इसमें रिजेक्शन आया, प्लस ट्वेंटी EMA भी है यहाँ पे, तो ये दो हमारे फैक्टर हो गए। एंड उसके बाद में अभी हम लोग यहाँ पे वीकली में देखेंगे। दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है, कुछ इन्फॉर्मेशन मिल रहा हो तो प्लीज़ आप ज़रूर से मुझे कमेंट करिएगा एंड वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, ठीक है, उससे मेरी काफ़ी हेल्प होती है। एंड देखो भाई अभी वीकली टाइम फ्रेम में भी आपको यहाँ से एक बढ़िया एक कंसोलिडेशन दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड अब ये जो लेवल मैंने जो ड्रॉ किया है, जो आपको रेड लाइन दिख रही है, ये लाइन है दोस्तों, एक मिनट, ये कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो लाइन है ये है हमारी एट सेवन फाइव। तो ये जो ये जो आपको लाइन दिख रही है इसी पे ही ये मूविंग एवरेज भी है वीकली टाइम फ्रेम में ट्वेंटी मूविंग एवरेज। तो अगर अब यहाँ से ब्रेक हुआ तो बहुत ही अच्छा मोमेंटम आ सकता है। एंड ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी EMA भी है एंड ये जो ट्रेंड लाइन है ये भी है। एंड let me check, एक बार हम लोग यहाँ पे वन मंथ में देखते हैं तो आर एस आई भी सिक्सटी के ऊपर ही है, ऑलमोस्ट ये डाउन ट्रेंड में है, बट यहाँ से ये ऊपर भी जा सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के ये एक अच्छे पॉइंट्स यहाँ पे सारे दिखते चले जा रहे हैं। एंड डेली टाइम फ्रेम में भी हम लोग देखेंगे। एंड देखिए मेरा वीडियो ज़रूर लंबा हो जाता है, बट आ, मुझे आप लोगों से यही उम्मीद है कि आप लोग इसको पूरा देखेंगे। एंड उससे दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे आपको सारे पॉइंट क्लियर रहेंगे। आप देखोगे अब वन डे में क्या दिखाई दे रहा है कि इस तरीके से ये एक बॉक्स में ट्रेडिंग कर रहा है, ठीक है। एंड इस बॉक्स के जो ये फिफ्टी परसेंट एरिया है यहाँ से ये ऊपर जा रहा है, इसकी मैं ओपेसिटी कम कर देता हूँ। तो आपको क्या दिख रहा है कि ये देखिए आप यहाँ पे कंसोलिडेशन था, प्राइस ऊपर गया एंड उसके बाद यहाँ खुद को होल्ड किया एंड यहाँ पे भी ट्वेंटी EMA है, टू हंड्रेड EMA है, आर एस आई सिक्सटी पे जस्ट आने वाला है, सिक्सटी के क्रॉस। तो मतलब कि कल अगर ये लेवल ब्रेक होता है, जब भी ट्रेडिंग हमारी चलेगी, अगर ये लेवल ब्रेक हो जाते हैं एट सेवन फाइव के, तो यहाँ से बहुत बड़ा मोमेंटम हमें आता हुआ दिखाई देगा। That is why I am sharing this stock with you. And कहीं ना कहीं हमें इस स्टॉक में पॉजिटिव रहना चाहिए, कंसोलिडेशन हो चुका है एंड let's see कि यहाँ से किस तरीके से मूव आता है। एंड uh, अब आप यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल की अगर हम लोग बात करें टारगेट की, तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो पहला टारगेट हम लोगों को रखना चाहिए वो नाइन सिक्सटी के अप्रॉक्स रखना चाहिए। एंड सेकंड टारगेट जो इसके जो हाई है one zero eight zero. And एक चीज़ याद रखिएगा कि ये आपको कुछ दिन में नहीं मिलेगा, इसमें टाइम लग सकता है। ये जो स्टॉक है यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, दो तीन मंथ, तीन मंथ, चार मंथ, एंड यहाँ पे आपको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। एंड अगर स्टॉप लॉस की बात करें, अगर डेली के हिसाब से आप चल रहे हो तो कहीं ना कहीं इस स्विंग के नीचे जो ये ट्वेंटी EMA है ना, इसके नीचे ही आप अपने स्टॉप लॉस रखना। एंड ये देख रहे हो टू हंड्रेड EMA, तो ये जो स्विंग है ऑलमोस्ट एट थर्टी थ्री के लेवल, या फिर और थोड़ा सेफ जाना चाहते हो एट ट्वेंटी फाइव, थोड़ा से यहाँ पे आप रखोगे। एंड उसके बाद में यहाँ से आपको एक अच्छा कहीं ना कहीं एक ट्रेड आपको मिलेगा। एंड अगर इसके स्टॉप लॉस हम लोग यहाँ पे रखते हैं तो भी आप देखोगे one is to three point eight का यहाँ पे ट्रेड मिल रहा है, almost one is to four कह लो आप। तो ये दोस्तों यहाँ पे है। एंड कैसा लगा आपको एनालिसिस? एंड यहाँ से एक अच्छा बूम आ सकता है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे इसको वन आवर पे एक बार स्टडी कर लेते हैं तो आप देखोगे कि वन आवर पे ये कहीं ना कहीं स्टॉक पॉजिटिव हो चुका है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ वो भी समझ लेते हैं कि स्टॉक ऊपर गया एंड uh, यहाँ पे देखो स्टॉक नीचे से ऊपर आया, वन आवर 200 EMA को ब्रेक किया, रेंज बना के अगेन यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है एक्सपेक्ट। एंड यहाँ से अगर इसको कंटिन्यूएशन मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया यहाँ से ये स्टॉक जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस के माध्यम से मैंने आपको पूरा पिन पॉइंट समझाया कि किस तरीके से हमें स्टॉक पिक किया, हमने क्या-क्या देखा। आई होप कि आपके लिए ये वीडियो बेनिफिशियरी रहा हो एंड प्लीज़ इसको ज़रूर से लाइक कमेंट एंड शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में। एंड uh, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care. And हमारे साथ में हमारा सपोर्ट देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एंड दोस्तों हमेशा याद रखिएगा अपने माता पिता का आशीर्वाद लेते रहें, क्योंकि उनका आशीर्वाद है तो आप बहुत आगे जाएंगे।